Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। आज c language को यूज़ करते हुए हम लोग एक अलग टाइप के पैटर्न को बनाने वाले हैं। तो आज का जो मेरा पैटर्न है वो कुछ इस टाइप से होगा। आप देख सकते हैं आउटपुट विंडो में आपको दिख रहा है कि आ, मैं रो नंबर वन में फाइव कैरेक्टर्स प्रिंट करना चाहता हूँ, like A B C D और ई। इसी टाइप से नेक्स्ट रो में फिर से मुझे फाइव कैरेक्टर प्रिंट करने हैं, A B C D E. इसी टाइप से नेक्स्ट में फिर से A B C D E, इसी टाइप से एक बार और ए बी सी डी और लास्ट फिफ्थ रो के अंदर भी मुझे A B C D E को प्रिंट करना है। तो देखिए इस टाइप का पैटर्न हम लोग बनाएंगे कैसे, आखिर इसका लॉजिक क्या है, वो सारी बातें हम लोग आज इस वीडियो में करने वाले हैं। तो देखते हैं आखिर इसका लॉजिक क्या है। इसका जो लॉजिक है, है ना, इसका जो लॉजिक है वो बिल्कुल सिंपल है। क्या है देखते हैं हम लोग। तो मैं क्या करना चाहता हूँ आपको ये बता देता हूँ, इसमें मुझे करना क्या है। तीन चीज़ें मुझे ऑब्जर्व करनी है। एक देखिए, जैसे यहाँ मैं हूँ, ये आप जानते हैं रो नंबर वन है, ठीक है। इस रो नंबर वन के अंदर मुझे कितने कैरेक्टर प्रिंट करने हैं, तो मुझे रो नंबर वन में फाइव कैरेक्टर्स प्रिंट करने हैं। इसी टाइप से नेक्स्ट रो में मैं फिर आऊँगा, मुझे फिर से फाइव कैरेक्टर प्रिंट करने हैं। इसी टाइप से एक बार और जब मैं रो में चेंज करूंगा तो मुझे फिर से फाइव कैरेक्टर। इसका मतलब ये हो गया है कि मुझे हर रो में फाइव फाइव कैरेक्टर प्रिंट करने हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाके लिखता हूँ, ये मेरी सपोज रो नंबर वन है, ये रो नंबर टू है, ये रो नंबर थ्री है, इसी टाइप से ये रो नंबर फोर है और यहाँ पर मेरे पास रो नंबर फाइव है। तो देखिए मैंने क्या करा, यहाँ पर फाइव रोज बनाई है और हर रो के अंदर मुझे यहाँ पर फिर से फाइव कैरेक्टर्स प्रिंट करने हैं। तो देखिए अगर हम लोग कॉलम्स के अकॉर्डिंग बात करें तो ये आपके पास एक कॉलम, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच, टोटल पाँच कॉलम्स हर रो के लिए, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ऐसे करूंगा, यहाँ पर रो को सेट करता हूँ। रो कहाँ से शुरू होगी, मेरी वन से, कहाँ तक जाएगी, फाइव टाइम्स, ठीक है। रो वन से लेकर के फाइव टाइम्स तक मुझे जाना है और हर बार आप जब रो में आएंगे, मतलब मैं ये कह सकता हूँ इस टाइप से, आप जब हर बार जब रो में आएंगे, जैसे रो वन है तो वन रो में क्या करेंगे आप, कॉलम शुरू करेंगे। कॉलम कहाँ से शुरू होगा, वन से फाइव टाइम तक। इसका मतलब हो चुका है कि जब मेरे पास कॉलम जो है, हम लोग जो देख रहे हैं column A B C D E, एक रो में आओगे ए बी सी डी ई, फिर से आप आओगे फिर से ए बी सी डी ई, फिर से ए बी सी डी ई, तो कितने कॉलम प्रिंट हो रहे हैं हर बार हर रो में, फाइव फाइव कॉलम्स। तो इसके लिए मैंने कॉलम्स को सेट किया वन टू फाइव। अब देखिए जब आप इस कॉलम में आएंगे, ठीक है, तो इस कॉलम में आके आखिर आपको प्रिंट क्या करना है, हम लोग वो भी देख लेते हैं। तो प्रिंट क्या करने वाले हैं हम लोग, यहाँ आके प्रिंट करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको बताता हूँ परसेंटेज सी। आप जानते हैं परसेंटेज सी कब लिखते हैं आप, जब कोई कैरेक्टर प्रिंट करना है। आस्की वैल्यूज अगर हम बात करें तो एक आस्की होती है सिक्सटी फाइव, ठीक है। आस्की सिक्सटी फाइव किसकी होती है, कैपिटल ए की। कैपिटल ए की आस्की क्या है, सिक्सटी फाइव। अगर मुझे कैपिटल ए प्रिंट करना है तो मैं क्या लिख दूंगा, सिक्सटी फाइव, ठीक है। ऐसे कैपिटल बी प्रिंट करना है तो मैं क्या लिखूंगा, सिक्सटी सिक्स। ऐसे ही सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन, मतलब सिक्सटी फाइव से नाइन्टी के बीच में आप जो भी लिखते हैं नंबर, वो क्या करता है, कैपिटल ए से कैपिटल जेड के बीच का होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, क्योंकि मेरा कॉलम जो है वो चेंज होगा, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच और वैसे ही हर कॉलम पे A B C D E आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, A B C D E की जगह क्या करता हूँ, वन प्लस सिक्सटी फोर।
क्या लिखता हूँ, सी प्लस सिक्सटी फोर। तो वन प्लस सिक्सटी फोर कितना होगा, सिक्सटी फाइव। जब कॉलम की वैल्यू टू होगी तो two plus sixty four sixty six आ जाएगा। ऐसे ही थ्री प्लस सिक्सटी फोर, ऐसे ही फोर प्लस सिक्सटी फोर, ऐसे ही फाइव प्लस सिक्सटी फोर। तो इस टाइप से क्या होगा कि मुझे वहां पर जो है नंबर भी मिल जाएंगे और उस नंबर को मैं यहाँ पर प्रिंट कर सकता हूँ एज अ कैरेक्टर, ठीक है। तो इस टाइप से मैंने यहाँ थोड़ा सा लॉजिक डिस्कस किया है। अब इस लॉजिक को हमको करना क्या है, अप्लाई करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं कोडिंग में, ठीक है। इसका कोड क्या होगा वो चल के देखते हैं। तो कोड में मुझे क्या करना होगा, मैं यहाँ जाके लिख दूंगा हैश इंक्लूड, ठीक है, S T D I O dot H, header file को इंक्लूड किया है। उसके बाद मैं लिख दूंगा इंटीजर मेन, ठीक है। तो मेन फंक्शन हम लोग क्यों लिखते हैं आप जानते हैं, क्योंकि हम लोग को हर बार जो है आ, मेन फंक्शन मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, मेन फंक्शन आपके पास एक ऐसा फंक्शन होता है जिसके थ्रू आप अपने दूसरे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लाइक मुझे इस प्रोग्राम में कोई भी काम करना है तो उस काम को करने के लिए मुझे कहाँ लिखना पड़ेगा, मेन के अंदर। अब मेन फंक्शन जो है जब चलता है इस तरीके से चलते चलते सारे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाते हैं, आपका प्रोग्राम खत्म हो जाता है। तो जब खत्म होता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम को बताना होता है कि भाई मैंने जो प्रोग्राम शुरू किया था वो मेरा प्रोग्राम आप सक्सेसफुली टर्मिनेट हो गया है। तो इसलिए आप जो है यहाँ पर लिख रहे हैं इंटीजर मेन और लास्ट में लिखा है मैंने रिटर्न जीरो। अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम डॉस है तो वो इसको इग्नोर करता है, मीन्स वो उसको चेक नहीं करता है। तो इसलिए कभी कभी हम लोग जो है देखते हैं यहाँ पर वॉइड मेन लिख सकते हैं। वॉइड मेन कब लिखेंगे, जब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम डॉस होगा। अदरवाइज अगर आप यूनिक्स को भी यूज कर रहे हैं, like Linux, Unix, Windows, DOS, किसी पर भी कर, काम कर रहे हैं, मैक वगैरह पे, तो यूनिवर्सल आपके पास रहेगा कौन सा, इंट मेन, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है, इंट मेन। इसी टाइप से यहाँ पे जाके मैं क्या करता हूँ, वेरिएबल्स बना दूंगा आर और सी, दो वेरिएबल्स चाहिए आपको। अब मुझे क्या करना है, एक लूप चलाना है। मैं लूप कौन सा चलाने वाला हूँ, फॉर लूप। अब फॉर लूप कैसे होता है ये देखिए। तो मुझे क्या लिखना है, आर इक्वल्स टू वन, क्योंकि रो की वैल्यू शुरू होती है वन से। एक बार ये इस स्टेटमेंट को सेट करेगा, आर की वैल्यू को सेट कर दिया, एक बार करेगा, उसके बाद वापस इस जगह पे नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या लिखना है, कब तक चलना है, जब तक कि आर जो है वो is less than और इक्वल्स टू फाइव है, क्योंकि मुझे वन टू फाइव जाना है। तो देखिए कंडीशन आएगी, दूसरी है condition r is less than equals to five, क्या आर पाँच से छोटा है? हाँ बिल्कुल छोटा है। अगर कंडीशन ट्रू है तो आगे का कुछ काम होगा, ठीक है। अब क्या काम होगा, तो मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ जाके करली ब्रैकेट्स लगा देता हूँ। इसके बीच में जो भी लिखूंगा वो सारा काम होगा। कब होगा, जब कंडीशन ट्रू होगी। जैसे सपोज मैं यहाँ लिख देता हूँ प्रिंट एफ, और ऐसे ही कुछ भी आप इसमें प्रिंट करा सकते हैं। तो इस टाइप से ये स्टेटमेंट कब तक चलेंगे, जब तक कंडीशन ट्रू होगी। अभी आप देख सकते हैं कंडीशन, क्योंकि r इक्वल्स टू वन है, r is less than equals to five है, कंडीशन आपकी ट्रू है, ये हमेशा ट्रू ही रहेगी, कभी फॉल्स नहीं होगी, क्योंकि r की वैल्यू हमेशा वन है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, r को इंक्रीज भी करना पड़ेगा। तो इस फॉर लूप का थर्ड पार्ट है आपके पास, वो है इंक्रीमेंट। मैं क्या लिख रहा हूँ, आर प्लस प्लस, इस तरीके से। तो एक बार क्या होता है, इनिशियलाइज होगा, यहाँ पर इनिशियलाइज के बाद कहाँ आएंगे आप, कंडीशन के पास, कंडीशन ट्रू है, आपके स्टेटमेंट्स प्रिंट होंगे और उसके बाद जो है वो री इनिशियलाइज होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये एक बार हटा देता हूँ, क्योंकि मेरा काम रो को सेट करना था रो मेरी सेट हो चुकी है, करली ब्रैकेट्स के बीच में आपको कुछ काम करना होगा, वो स्टेटमेंट आपके रिपीट होते हैं। तो देखिए मेरे को क्या करना है, रो के अंदर तो आ गया, रो के अंदर आके क्या करना है, एक बार और फॉर लूप चलाना पड़ेगा। इस बार लिखूंगा c equals to zero, sorry c equals to one, क्योंकि c मेरे को वन से फाइव टाइम तक जाना है। तो मैं क्या लिखूंगा, c equals to one. फिर क्या लिखूंगा, c is less than equals to five, क्योंकि मुझे फाइव टाइम्स तक चलना है और c को आगे इंक्रीज करना है वन टू थ्री फोर फाइव इस टाइप से। अब इसमें क्या करना है, तो इसमें मुझे जाके लिखना है प्रिंट एफ। क्या प्रिंट करोगे आप, परसेंटेज सी, आपने अभी देखा था। इसमें क्या लिखना है आपको, सी प्लस सिक्सटी फोर, बस इतना सा काम करना है। अब इससे क्या होगा, आपका प्रिंट होगा A B C D E. उसके बाद क्या होगा, आप न्यू लाइन पे आना चाहते हैं ना, तो ये वाला जो लूप है आपका, ये लूप क्या करेगा, केवल A B C D E को प्रिंट करेगा। इस लूप से जब आप बाहर निकलोगे तो बाहर निकल के आपको यहाँ पर जो है वो क्या काम करना है, तो मैं यहाँ बाहर आने के बाद लिख दूंगा प्रिंट एफ और इसमें जाके लिख दूंगा स्लैश एन इस टाइप से। तो उससे क्या होगा, यहाँ पर ये प्रिंट एफ जो है क्या करेगा, एक न्यू लाइन क्रिएट कर देगा, like A B C D E new line, फिर आपके पास ए बी सी डी फिर new line A B C D, इस टाइप से जो है आपका आउटपुट आता रहेगा। तो कुल मिला के मेरा जो लॉजिक था वो इतना ही था, उस लॉजिक के बेस पे मैंने अपने प्रोग्राम को डेवलप कर लिया है। अब हम लोग क्या करते हैं, अपनी फाइल को एक बार एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो ये मेरा कोड था, इस टाइप से आपने इसका लॉजिक देखा, कोड देखा। मैं इस फाइल को सेव करूंगा और यहाँ एफ इलेवन की को प्रेस करूंगा। आप देखेंगे इसका जो आउटपुट है आपके सामने आने वाला होगा, क्योंकि ये फाइल अभी कंपाइल हो रही है और इस तरीके से आपका आउटपुट जो है वो आ चुका है। लाइक मेरे को रो नंबर वन में ए बी सी डी, फिर से A B C D, again A B C D, fourth में भी ए बी सी डी और फिफ्थ में भी मुझे A B C D E को ही प्रिंट करना था। तो इस टाइप से जो है वो मैंने एक नया पैटर्न आज डिस्कस किया। आगे भी हम लोग दूसरे वीडियोस के अंदर ऐसे अलग-अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।